नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel K N C KUSUM NET classes में। तो साथियों, लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले यदि आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ बेल आइकन को प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन का बटन क्लिक कर दीजिएगा, ताकि अगली बार कोई भी वीडियो डालूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आपकी तैयारी और बेहतरीन तरीके से संभव हो सके। ध्यान रखिएगा, जिस तरह से आप हमारे साथ जुड़कर पढ़ाई कर रहे हैं उसी तरह से यदि आपको यह वीडियो, यह सीरीज़, यह लेक्चर पसंद आता है तो सबसे पहले इसको लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने उन तमाम दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जो आप ही की तरह किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं और उनके सिलेबस में इतिहास विषय को शामिल किया गया है। चलिए तो फिर अब हम लोग बात करते हैं आज के लेक्चर में हम लोग किस टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं। तो सबसे पहले आप सिलेबस को निकालें। यदि आप हमारे साथ लगातार बने हुए होंगे तो आपको पता होगा कि पिछले पांच लेक्चर से लगातार हम लोग पोस्ट Mauryan Dynasty के बारे में बात कर रहे हैं, जिसमें मुख्य तौर पे पाँच से छः राजवंश हैं, जिसमें तीन से चार राजवंश पे हम लोगों ने चर्चा की थी। आज एक नए राजवंश पे हम लोग चर्चा करने वाले हैं। तो एक बार हम लोग हमेशा की तरह सबसे पहले सिलेबस को देखेंगे। सिलेबस को निकालिए और यूनिट टू वाले हिस्से में जाएँ और वहाँ पर आपको पढ़ना है dissolution of empire and emergence of regional powers. उसमें इंडो ग्रीक्स को पढ़ना था, शुंग को पढ़ना था, सातवाहन को पढ़ना है, कुषाण को पढ़ना है, शक क्षत्रप को पढ़ना है, उसके साथ साथ आ, संगम लिटरेचर को पढ़ना है, यानी संगम डायनेस्टी को पढ़ना है, संगमकालीन समाज, संगमकालीन भाषा, संगमकालीन साहित्य को। उसके साथ साथ एक वंश और है, नीचे में आप जाएंगे तो वहाँ पे मिलेगा आपको खारवेल एंड जैनिज्म। तो खारवेल का संबंध दरअसल चेदी वंश से है, इसलिए हम लोग उसके डायनेस्टी के बारे में थोड़ा सा जानकारी जुटाएंगे। उसके बाद हम लोग डायरेक्ट खारवेल पे आएंगे, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ खारवेल को ही सिलेबस में शामिल किया गया है। लेकिन जब तक आपके उसके बैकग्राउंड को नहीं समझेंगे आप, तब तक आपको उसका इतिहास समझ में नहीं आएगा। इसलिए आपके सुविधा के लिए मैं इतना सारा मेहनत करता हूँ। तो चलिए फिर हम लोगों ने इंडो ग्रीक्स के बारे में बात कर लिया था, शुंग एवं कण्व के बारे में भी बातें हुई थी, सातवाहन के बारे में भी हम लोगों ने बात किया था, और शक एवं शक क्षत्रप हैं, उसके साथ साथ पहलव वंश के शासकों के बारे में भी बातें हुई थी। आज के लेक्चर में हम लोग मुख्य तौर पे बात करने वाले हैं कलिंग के चेदी वंश के बारे में। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे से होंगे और आपकी तैयारी भी बेहतरीन तरीके से चल रही होगी। तो चलिए साथियों, आज के लेक्चर की शुरुआत करते हैं। आप हमेशा की तरह हमारे साथ चीज़ों को लिखते चलना और लिखने से ज़्यादा आप समझने की कोशिश करना, जैसा कि आप हमेशा करते हो।
तो चलो आप हेडिंग डाल दिए कलिंग का चेदी वंश। इसके पहले बैकग्राउंड को समझिए। जब हम लोग उत्तर भारत में महाजनपद फेज को पढ़ रहे थे, जब हम लोगों ने पढ़ा था कि 600 बीसी में भारत पूरे तरीके से 16 महाजनपदों में बटा हुआ था, उसी समय आज के आधुनिक बुंदेलखंड जो कि उत्तर प्रदेश में है, ठीक है, उस समय का चेदी वंश, ठीक है, उस समय का चेदी वंश आज का आधुनिक बुंदेलखंड वहाँ पर साउथ इंडिया में शासन कर रहा था। कहाँ पर? साउथ इंडिया में। टाइम फ्रेम कब है? 600 बीसी में। 600 बीसी वह फेज है जब बुद्ध का आगमन होता है, जब महावीर का आगमन होता है, जब महाजनपद काल का आगमन होता है। ठीक है, तो देखिए उस समय का जो चेदी वंश है वह आज के बुंदेलखंड वाले इलाके में था। इसकी राजधानी सोथीबती थी। कहाँ? सोथीबती। और इसके बारे में ही महाभारत में एक अन्य नाम की चर्चा की गई है जिसको शक्तिमती या सुक्तिमती बताया गया है। तो यह तीनों नाम इसी का है, किसका? चेदी वंश के राजधानी का। उस समय का जो 600 बीसी का जो चेदी वंश है उसके फाउंडर के रूप में महामेघवाहन को जाना जाता है। किनको? महामेघवाहन को। महामेघवाहन के नाम पर वंश भी चला। इनके बारे में बताया जाता है कि महामेघवाहन वंश भी इसे कहा जाता था। किसको? चेदी वंश को। लेकिन कुछ समय के बाद जब Mauryan Dynasty आया, ठीक है, जब जनपद से महाजनपद का दौर आया और महाजनपद से जब Mauryan Dynasty आया, मगध महाजनपद आगे चल करके एक बड़े से राष्ट्र साम्राज्य के रूप में उद्भव हुआ उसका, तो उस समय उसके प्रतापी सम्राट अशोक के द्वारा कलिंग पर आक्रमण किया गया। अब कलिंग तक इन लोगों का विस्तार नहीं हुआ था, लेकिन चेदी वंश की एक शाखा थी जो कि महामेघवाहन जिनके पूर्वज थे, उनकी एक शाखा कलिंग तक चली आ गई थी, तो कलिंग में भी चेदी वंश का प्रसार हो गया था। इसीलिए अशोक ने अपने टाइम फ्रेम कब 261 ईसा पूर्व यानी राज्याभिषेक के आठवें वर्ष कलिंग पर आक्रमण करता है और कलिंग को जीत लेता है। ठीक है, तो उसके बाद कलिंग को वह अपने साम्राज्य में मिला लेता है। लेकिन जब फिर अशोक का पतन होता है तो उसके बाद के उत्तराधिकारी कलिंग को अपने साम्राज्य के अधीन नहीं रख पाते हैं, उसमें असफल हो जाते हैं, असमर्थ प्रतीत होते हैं। इसके बाद फिर से एक बार कलिंग स्वतंत्र हो जाता है। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब देखिए, जब कलिंग स्वतंत्र हो गया तो वहाँ पर कई सारे शासक हुए, लेकिन वहाँ पर जो सबसे महान शासक हुआ जिसके बारे में आपको सिलेबस में पढ़ना है, उसका नाम है महाराजा खारवेल, राजा खारवेल। ठीक है, इसलिए अब आप हेडिंग दे दो राजा खारवेल। अब राजा खारवेल के बारे में बताया जाता है कि यह दरअसल चेदी वंश के तीसरे शासक हैं। कई हिस्टोरियन बोलते हैं कि यह दूसरे हैं। एक हिस्टोरियन है जिनका नाम है ए के मजुमदार, ठीक है, एक हिस्टोरियन है जिनका नाम है ए के मजुमदार, और ए के मजुमदार कहते हैं कि कलिंग के चेदी वंश का यह दूसरा शासक था। ठीक है, कलिंग के चेदी वंश का यह दूसरा शासक था। ए के मजुमदार के साथ साथ डीसी सरकार भी, डीसी सरकार भी एक हिस्टोरियन है, उन्होंने भी यही मत रखा है। ठीक है, इसलिए आप इसको लेकर के कंफ्यूजन होता है, लेकिन इससे सवाल नहीं पूछा जाता है। आप जानकारी के लिए इनका नाम याद कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा आपसे डेप्थ में जब सवाल पूछता है तो ये लोग बहुत आगे तक निकल जाते हैं, हिस्टोरियन का नाम भी पूछते हैं, इसलिए आप इसको लिख लीजिएगा। और एक किताब है जिसका नाम है age of imperial unity, page number 213, उस पर चर्चा किया गया है, आप पढ़ते हैं एक बार मैं। Maharaja Kharvel is one of the most remarkable figures of ancient Indian history. यदि आपको पढ़ना है तो आप केसी श्रीवास्तव की किताब में इसको पढ़ सकते हैं, केसी श्रीवास्तव से ही, आ, और उसके अलावा और अन्य सारी किताबें जो हमारे पास प्राचीन भारत की है उससे मैं आपको कंटेंट उपलब्ध करके पढ़ाता हूँ। ठीक है, तो आप यदि एग्जैक्ट पढ़ना चाहते हो तो आप किताब को पढ़ो, और मैं बार-बार बोलता हूँ कि कम से कम एक किताब आप ज़रूर पढ़िए हमारे साथ, तभी सारी चीज़ें क्लियर होंगी, अन्यथा आप हंड्रेड परसेंट डिपेंडेंट मत रहिए। तो यहाँ तक आपने समझ गया, कई लोगों का कहना है कि यह दूसरे शासक हुए और कई लोगों का कहना है यह तीसरे शासक हुए। अब देखिए इनके स्रोत के बारे में आप लिखिए। महाराजा खारवेल के बारे में अध्ययन करने के लिए हमारे पास सिर्फ और सिर्फ एक ही स्रोत है, एकमात्र स्रोत है जो इनके द्वारा जारी किया गया अभिलेख है, जिसको आप हाथी गुम्फा अभिलेख के नाम से जानते हो। ठीक है, हाथी गुम्फा अभिलेख के बारे में। अब हाथी गुम्फा अभिलेख जो था साथियों, आज के उड़ीसा, उड़ीसा के भुवनेश्वर, ठीक है, उड़ीसा प्रांत के भुवनेश्वर जिला के पुरी नामक जगह, ठीक है, पुरी नामक जगह से तीन किलोमीटर दूर उदयगिरी पहाड़ी पर, ठीक है, उदयगिरी पहाड़ी पर, पहाड़ी पर इसका हाथी गुम्फा लेख का जिक्र मिला है। हाथी गुम्फा अभिलेख को लिखा गया था। इसमें दरअसल इनके तेरह साल के शासनकाल के बारे में चर्चा की गई है, जिसके बारे में हम लोग एक एक करके चर्चा करेंगे कि यह उसमें पहले लाइन में क्या बात करते हैं, यानी इनके जो तेरह साल का टाइम फ्रेम है, काम है, उसको हाथी गुम्फा अभिलेख में एक एक करके चर्चा किया गया है। जब राज्याभिषेक होता है इनका, तो उसके बाद प्रथम साल यह क्या करते हैं, दूसरे वर्ष क्या करते हैं, तीसरे वर्ष क्या करते हैं, उसके साथ साथ इसी तरीके से तेरहवें वर्ष तक क्या करते हैं लगातार, उसके बारे में हम लोग एक एक करके चर्चा करेंगे, क्योंकि वह आपके सिलेबस में शामिल है।
चलिए, तो यहाँ तक आपने जान गया। दरअसल हाथी गुम्फा अभिलेख में इनके बचपन से लेकर के, इनके बचपन चाइल्डहुड से लेकर के इनके राज्याभिषेक के बीच तक की जितनी भी घटनाएं हैं उन सारी घटनाओं का जिक्र हाथी गुम्फा अभिलेख में किया गया है। ध्यान रखिएगा, राज्याभिषेक से आगे जब यह राजा बन जाते हैं उसके बाद कई तरह के एक्टिविटी, कई तरह के काम करते हैं, जैन धर्म को अडॉप्ट करते हैं और जैनियों के लिए कई गुफा विहारों का निर्माण करवाते हैं। उन सारे चीज़ों की चर्चा हाथी गुम्फा अभिलेख में की गई है। थोड़ा सा इनके प्रारंभिक जीवन के बारे में जानते हैं। प्रारंभिक जीवन के बारे में आप लिख लें कि बताया जाता है कि यह कलिंग के तीसरे शासक हैं। पंद्रह साल की उम्र में, ठीक है, पंद्रह वर्ष की उम्र में यह युवराज बन गए थे। युवराज कौन? जो राजा का बेटा होता था उसे युवराज कहते थे। तो पंद्रह वर्ष की उम्र में युवराज बन गए और चौबीस वर्ष की उम्र में राजा बन गए। इनका राज्याभिषेक हुआ कब? चौबीस इयर्स की उम्र में इनका राज्याभिषेक हुआ था। उसके बाद इनकी विवाह कर दी गई ललक हत्थी सीन, ललक हत्थी सीन नामक एक कन्या से, ठीक है। बाद में आगे चल करके यह कन्या यानी इनकी पत्नी इनके प्रधान महिषी के रूप में काम करती है, प्रधानमंत्री के तौर पे, ठीक है, प्रधान महिषी के तौर पे कार्य करती है। उसके बाद देखिए, अब हम लोग बात करते हैं इनके उपाधि के बारे में, ठीक है। इन इन्होंने कौन-कौन सी उपाधि धारण की? पहले उपाधि का नाम है कलिंगाधिपति, कलिंग प्लस अधिपति, कलिंग पर शासन करने वाला व्यक्ति, कलिंगाधिपति। उसके साथ साथ कलिंग चक्रवर्ती, ठीक है। यह दो उपाधि इन्होंने धारण किया और अन्य उपाधि धारण किया दिया गया था इनको, उसके बारे में अंत में हम लोग चर्चा करेंगे। अब देखते हैं हम लोग कि इनके जो तेरह वर्ष का जो शासनकाल है, ठीक है, तेरह वर्ष का जो शासनकाल है, टाइम फ्रेम के बारे में बहुत सारा डिस्प्यूट है, लेकिन एक जो है निश्चित टाइम बताया गया कि 44 ईसा पूर्व के आसपास, ठीक है, यानी 44 बीसी के आसपास यह शासन कर रहे थे। अब देखते हैं कि हाथी गुम्फा अभिलेख में इनके तेरह साल के कार्यों की चर्चा की गई है। प्रथम साल में क्या क्या इन्होंने बारी बारी से एक एक करके हम लोग चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले लिखिए, प्रथम वर्ष में इन्होंने दरअसल कलिंग को एक बार फिर से समृद्ध बनाया, ठीक है, एक बार फिर से उसको राजधानी के तौर पे स्थापित किया और वहां पर तरह तरह के तमाम सारी चीजें जिनका अभाव था उसका उन्होंने निर्माण करवाया, उसका विस्तार करवाया। इसके अलावा वहां पर पांच लाख रुपया खर्च किया और कलिंग को फिर से समृद्ध बनाया, वहां पे तोरण द्वार बनवाए। उसके साथ साथ शीतल जल की व्यवस्था की गई, यानी कि दरबार में पानी पीने के लिए। उसके अलावा वहां के जो प्राचीर थे उनकी भी मरम्मत करवाई गई, ठीक है। उसके बाद देखिए, उसके बाद आगे बढ़ते हैं हम लोग और दूसरे साल के बारे में बात करते हैं।
दूसरे साल में इन्होंने सातकर्णी, सातकर्णी के बारे में आपको पता होगा कि यह सातवाहन वंश के शासक थे, ठीक है। तो सातकर्णी के खिलाफ इन्होंने सेना भेजा और जब इन्होंने सेना भेजा तो सातकर्णी की सेना हार गई थी और इनकी सेना कणवेना नदी से लेकर के मुशिक नगर तक को रौंद डाली, ठीक है, और वहां तक इन्होंने अपने साम्राज्य का विस्तार कर लिया। कब? जब सातवाहन वंश के शासक सातकर्णी शासन कर रहे थे, उसी समय कलिंग के शासक कौन? राजा खारवेल अपनी सेना को भेजते हैं। कहाँ? कणवेना नदी और मुशिक नगर के पास अटैक करने के लिए। उसके बाद तीसरे साल इन्होंने दरअसल क्या किया, तीसरे साल में इन्होंने अपनी राजधानी में कहाँ, कलिंग में संगीत का, वाद्य का यानी म्यूजिक का, डांस का, इन सारे चीज़ों का व्यवस्था करवाया और उसको एज ए फेस्टिवल, उसको एक उत्सव के तौर पे, त्योहार के तौर पे उसको सेलिब्रेट किया। चौथे साल इन्होंने सैन्य अभियान किया है। कहाँ कहाँ? तीन लोगों के खिलाफ। पहला एक तो बरार के भोजक हैं, दूसरा पूर्वी खानादेश के शासक, पूर्वी खानदेश के शासक, और तीसरा है अहमदनगर के शासक, ठीक है। इन तीनों के खिलाफ इन्होंने सैन्य अभियान किया और वहां पर इन्होंने जीता भी। इसी सैन्य अभियान के दौरान एक जानकारी प्राप्त होती है विद्याधर के बारे में, ठीक है। कौन? विद्याधर के बारे में। और विद्याधर दरअसल एक जैनियों का शाखा था, ठीक है। विद्याधर एक जैनियों का शाखा था और उसके बारे में बताया जाता है कि इसी शाखा में आगे चल करके खारवेल रहता भी था, ठीक है, रहता भी था। क्यों? क्योंकि अंतिम में आगे चल कर करके यह जैन धर्म को एडॉप्ट कर लेगा, ठीक है। जैसे कलिंग युद्ध के बाद अशोक ने अपना धर्म लाया था, लेकिन वह अपने राज्याभिषेक के चौथे वर्ष ही उपाली गुप्त के माध्यम से बौद्ध धर्म में दीक्षा लिया था, लेकिन यहाँ पर यह तेरहवें वर्ष में जाकर के जैन धर्म को एडॉप्ट करता है। चलिए पांचवें वर्ष इन्होंने क्या किया, पांचवें वर्ष में इन्होंने तनशूली से, ठीक है, तनशूली एक प्लेस है, तनशूली से एक नहर का निर्माण करवाया ताकि अपने साम्राज्य के लोगों को, प्रजा के लोगों को सिंचाई की व्यवस्था उपलब्ध करवा सके। उसके बाद छठे नंबर पे देखें, यानी छठे साल इन्होंने क्या किया, छठे वर्ष में इन्होंने टैक्स माफ कर दिया, ठीक है। जो ग्रामीण थे, जो ग्रामीण जगह थे और जो शहरी जगह थे, दोनों जगह के लोगों का टैक्स माफ कर दिया और साथ ही उन सभी व्यक्तियों पर एक लाख रुपया इन्होंने खर्च किया। उसके बाद देखिए सातवें नंबर पे आते हैं और सातवें साल इन्होंने क्या किया, इसके बारे में मामला बहुत डाउटफुल है, कोई भी चीज क्लियर नहीं है अब तक। आठवें वर्ष इन्होंने बराबर की पहाड़ी, ठीक है, बराबर की पहाड़ी कहाँ है, बिहार के गया जिले में, ठीक है, जहां पे आजीवक संप्रदाय को चार गुफा दान में दिया गया था मिस्टर अशोक के द्वारा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर कौन है, यहाँ पर बराबर की पहाड़ी तक इन्होंने अपना साम्राज्य का विस्तार किया। उसके साथ साथ नौवें वर्ष, ठीक है, नौवें वर्ष इन्होंने प्राची नगर में, ठीक है, प्राचीन नहीं, प्राची नगर के दोनों तट पे महाविजय प्रसाद का निर्माण करवाया। महाविजय प्रासाद जहां पे राजा रहता था, ठीक है, क्यों? उत्तरी भारत पर यह विजय करता है, उसी के खुशी में वहां पर महाविजय प्रसाद का निर्माण करवाता है। उसके बाद देखिए गंगा घाटी पर आक्रमण करता है दसवें साल, राज्याभिषेक के दसवें साल गंगा घाटी पे यानी बिहार, आज के बिहार वाले इलाके पर आक्रमण करता है और वहां पर जीतता भी है। उसके बाद देखिए ग्यारहवें साल दक्षिण भारत पे आक्रमण करता है, ठीक है, दक्षिण भारत में कहा? दक्षिण भारत में मुख्य तौर पे बिनथुंड नगर, ठीक है, बिनथुंड एक नगर है, पिनथुंड, बिनथुंड नहीं, Pinthund, P I N T H U N D, Pinthund city पर यह अटैक करता है और उसको अपने साम्राज्य में मिला लेता है, उसे जीत लेता है। उसके बाद बारहवें वर्ष, ठीक है, बारहवें वर्ष मगध पे आक्रमण करता है और उसी साल दरअसल फिर से एक बार साउथ इंडिया पर अटैक करता है। तो बारहवें साल जब यह मगध पे आक्रमण करता है उस समय मगध के शासक बहसती मित्र हैं। कौन है? बहसती मित्र, उनका नाम आप जरूर याद रखिएगा। उसके अलावा दक्षिण भारत पे जब अटैक करता है तो उस समय दक्षिण भारत में पांड्य राजवंश शासन कर रहे थे। तो हम लोग जब साउथ इंडिया के बारे में पढ़ेंगे, संगम लिटरेचर के बारे में, तो वहां पर हम लोग पांड्य, चोल, इन तमाम वंश के बारे में एक एक करके चर्चा करेंगे। चलिए उसके बाद तेरहवें नंबर पे, ठीक है, इनका जो लास्ट का तेरहवां है जिसको सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस प्राप्त है, तेरहवें नंबर पे आप लिखें, तेरहवें नंबर में दरअसल इन्होंने जैन धर्म को एडॉप्ट कर लिया, ठीक है, तेरहवें नंबर पे जैन धर्म को इन्होंने एडॉप्ट कर लिया और जैन धर्म को एडॉप्ट करते ही इन्होंने कुमारी पहाड़ी पर, ठीक है, कुमार पहाड़ी पर इन्होंने जैन साधु संतों के लिए, जैन श्रमणों के लिए इन्होंने एक जैन संघ का निर्माण करवाया, जैन गुफाओं का निर्माण करवाया। उसके बाद देखिए तेरहवा के बारे में भी बातें हो गई, यहीं से सवाल पूछा जाता है खारवेल और जैन धर्म का क्या संबंध था। तो तेरहवें अभिलेख में, ठीक है, कहा हाथी गुम्फा अभिलेख के तेरहवें हिस्से में यह जैन धर्म को एडॉप्ट करते हैं, यानी जैन धर्म के साथ खारवेल का संबंध हाथी गुम्फा अभिलेख के तेरहवें हिस्से से हमें प्राप्त होता है। उसके बाद देखिए धार्मिक स्थिति इनके समय की थोड़ा जानते हैं हम लोग। इस समय दरअसल जैन धर्म का, चूंकि यह खुद जैन धर्म को मानने वाले व्यक्ति हैं, तो जैन धर्म का ही इन्होंने प्रचार प्रसार किया और कुमार पहाड़ी पर इन्होंने जैन धर्म के साधु संतों के लिए गुफा का निर्माण करवाया, गुफा विहार का निर्माण करवाया। उसके अलावा उदयगिरी और खंडगिरी, यह दो पहाड़ियां हैं, यहाँ पर भी इन्होंने जैन श्रमणों के लिए, जो जैन धर्म के मानने वाले भिक्षु एवं भिक्षुणी थे, उनके लिए भी इन्होंने वहां पर कई सारे गुफा विहारों का निर्माण करवाया था।
उदयगिरी पहाड़ी के बारे में बताया जाता है कि यहाँ पर इन्होंने 19, ठीक है, 19 गुफा विहारों का निर्माण करवाया। और खंडगिरी के बारे में बताया जाता है कि यहाँ पर इन्होंने 16 यानी 16 गुफा विहारों का निर्माण करवाया था। इसमें मुख्य तौर पे जिक्र आता है उदयगिरी पहाड़ी में रानी गुम्फा अभिलेख का, रानी गुम्फा बिहार का, ठीक है, लेख का नहीं, रानी गुम्फा लेख का। उसके साथ साथ खंडगिरी पहाड़ी पर अनंत गुफा लेख का सबसे, लेख का नहीं, गुफा बिहार का सबसे ज्यादा जिक्र होता है। और ध्यान रखिएगा, रानी गुम्फा एवं अनंत गुफा के जो गुफा विहार हैं उनके दीवालों पर एक अजीब टाइप का पेंटिंग जिसको बोला जाता है रिलीफ चित्रकला, ठीक है, रिलीफ चित्रकला का चित्रांकन किया गया है। तो आपसे सवाल पूछा जा सकता है कि अनंत रानी गुम्फा एवं अनंत गुम्फा का निर्माण किस शासक ने करवाया था, तो वह खारवेल ने करवाया था। किसके लिए? जैन धर्म के भिक्षु एवं भिक्षुणियों के लिए। उसके अलावा उदयगिरी पहाड़ी से हमें कितने कितने गुफा विहार मिलते हैं, तो 19 और खंडगिरी से 16। कौन से चित्रकला है? रिलीफ चित्रकला। चलिए उसके बाद कुछ अन्य कुछ खास बातें उसको भी आप लिख लीजिए, उसके बाद यह चैप्टर खत्म हो जाएगा। देखिए कुछ खास बात में क्या है, इनको इन्होंने दरअसल राजर्षि की उपाधि धारण नहीं की थी, बल्कि इनको स्कॉलर्स के द्वारा उस समय के कॉन्टेम्प्रेरी लोगों के द्वारा राजर्षि की उपाधि दी गई थी। उसके अलावा इनके बारे में बताया जाता है कि यह म्यूजिक के या फिर आप बोल सकते हो गणित के, कला एवं संगीत के बहुत बड़े प्रेमी थे, भाषा एवं साहित्य के जानकार थे, इसलिए इनको विद्वान की श्रेणी में भी रखा जाता है। उसके बाद देखिए इसीलिए इनको और कई उपाधि दी गई, जैसे लेमराज, इनका ही नाम है लेमराज, वृद्धराज, भिक्षुराज और धर्मराज। उसके साथ साथ महाविजय राज। यह पांच नाम आप जरूर याद रखना, आपसे सवाल पूछा जाएगा निम्न में से कौन सा उपाधि खारवेल के द्वारा नहीं लिया गया था या निम्न में से कौन सा उपाधि खारवेल को नहीं दिया गया था। तो जब तक आप चारों उपाधि को, पांचों उपाधि को आप दिमाग में नहीं रखेंगे, आपको याद नहीं होगा, तब तक आप सवाल को सही नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो मामला यहीं पे फंसता है, इसलिए आप सारे को एक एक करके पढ़ना और लिखना और याद भी करना। टोटल तेरह वर्ष का शासन के बारे में जिक्र मिलता है और टाइम के बारे में चौवालीस बीसी, जो कि हमने आपको बता दिया। तो खारवेल के बारे में बस इतना ही था, इससे ज़्यादा आपसे कोई भी सवाल नहीं पूछा जाता है। और हम लोग देखेंगे दो चार किताबें और मैं फाइंड आउट करूंगा, वहाँ पे कुछ अन्य फैक्ट मिलेंगे तो उसको शामिल किया जाएगा, अन्यथा इससे ज़्यादा इसमें किसी भी चीज़ को आगे कुछ भी नहीं पढ़ना। आप कहीं पे भी कोई भी किताब खोल करके पढ़िए, इससे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको प्राप्त नहीं होगा। तो चलिए साथियों, आज के लेक्चर को यहीं पे समाप्त करते हैं। अगले लेक्चर में हम लोग बात करेंगे कुषाण वंश के बारे में, उसके बाद हम लोग संगम लिटरेचर पे आएंगे।
ठीक है, उसके बाद दो तीन लेक्चर में पोस्ट Mauryan Dynasty खत्म होगा, उसके बाद हम लोग गुप्त वंश पे आएंगे और फिर एंशिएंट इंडिया भी बहुत जल्द खत्म होगा। तो चलिए फिर अगले लेक्चर में मिलेंगे हम लोग एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया। आप अपना एवं अपनों का ख्याल रखिए और लोगों से प्यार करते रहिए। Bye bye, take care.